Rajasthan का भले ही जाट नेता अब तक मुख्यमंत्री ना बना हो, लेकिन यहाँ की सियासत को इस कौम के लोग पूरी तरह से प्रभावित करते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि आज भी सियासत के मैदान के प्रमुख दांवपेच खेले जा रहे हैं। तेजादशमी के मौके पर शुक्रवार को congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह Dotasara और नागौर सांसद hanumanbeniwal ने अपनी सियासी ताकत का प्रदर्शन किया। दरअसल Dotasara का पिछले सालों से हौसला आसमान पर चढ़ गया है। सीकर की लक्ष्मणगढ़ विधानसभा सीट से लगातार चार बार जीतकर वो राजनीति के अजय योद्धा बने हुए हैं। 2005 से लक्ष्मणगढ़ पंचायत समिति के प्रधान के रूप में सियासत की अपनी पारी का आगाज करने वाले Dotasara पिछले 20 साल में प्रदेश के प्रमुख जाट नेता बन गए हैं। विधानसभा के अंदर और बाहर अपनी परफॉर्मेंस के दम पर उन्होंने प्रदेश भर में लाखों समर्थक बनाए हैं। सीढ़ी दर सीढ़ी सफलता के कदम चढ़ने वाले राजस्थान प्रदेश congress के चीफ बन गए। यही नहीं, इनके कार्यकाल में हुए विधानसभा और लोकसभा चुनाव में congress ने उम्मीद से बढ़कर सफलता प्राप्त। हालाँकि हाईकमान के दम पर बाड़मेर के बयतू विधायक हरीश चौधरी भी congress में एक बड़े जाट नेता हैं, लेकिन अभी लोकप्रियता के मुकाबले में वो Dotasara से काफी पिछड़ गए हैं। राजस्थान के बड़े चौधरी का खिताब Dotasara को मिले, इससे पहले उन्हें नागौर सांसद hanumanbeniwal से भी खड़ी टक्कर लेनी पड़ रही है। beniwal की लोकप्रियता भी किसी मायने में कम नहीं है। वो भी ऐसे जाट नेता हैं जिनकी जीत इर्द गिर्द चक्कर लगाती है। beniwal congress से समझौता करें या भाजपा से, जीत उनके खाते में आती है। बीते लोकसभा चुनाव में भाजपा के समर्थन से संसद में पहुँचे तो इस बार उनको congress का साथ मिला, जिसकी वजह से वो लगातार दूसरी बार नागौर के सांसद बने। कई सालों तक नागौर पर राज करने वाली मिर्धा फैमिली भी खींवसर को अपना बनाने का सपना पूरा नहीं कर पाई। पिछले साल हुए विधानसभा के चुनाव में आरएलपी को जोरदार झटका लगा, जिसकी वजह से वो बैकफुट पर आ गए। इसके बावजूद अपने बयानों और सक्रियता के दम पर वो राजस्थान के बड़े चौधरी बनने की जंग में जुटे हुए हैं। उनका मुकाबला Dotasara से सीधा है। ऐसे में गए भगे दोनों नेता एक दूसरे पर शब्दों के तीखे बाण भी चलाते रहते हैं। प्रदेश में एक समय था जब सुमित्रा सेन और श्रीमती कमला ताकतवर महिला जाट लीडर हुआ करती थी, लेकिन इन सालों में किसी महिला जाट नेता ने अपना वर्चस्व कायम नहीं किया। लेकिन अब ओसियां की पूर्व विधायक दिव्या मदेरना दिल्ली की नेता बन गई हैं। ऐसे में वो अपना सियासी सफर तेज करेगी। यह अलग बात है कि सियासत के पटल पर मजबूत उपस्थिति देने के लिए उन्हें काफी जद्दोजहद करनी पड़ेगी। वहीं भाजपा में जाट जाति से उभरने वाले नेता सतीश पूनिया एक बार फिर नेपथ्य में चले गए हैं। पूनिया को लेकर सियासी गलियारों में ये चर्चा होती रही कि वो बड़े नेता के रूप में उभरेंगे, लेकिन पार्टी की अंदरूनी राजनीति ने उनको साइडलाइन कर दिया। भाजपा को जाट नेताओं को अपने साथ बनाए रखने के लिए केंद्र में एक मंत्री पद देना और उपराष्ट्रपति पद देना इस जाति के नेता को सुशोभित करना मजबूरी रही है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TheNagari News. शुक्रिया।